नमस्कार गुजरात के मुख्यमंतरी स्रीप भुपेंद्र पटेल स्रीमान राकेश जी संसद में मेरे सहयोगी स्री सियार पाटिल जी गुजरात के मंत्रिगण इस पुन्य कार्खम में उपस्तित सभी महानुभाव देवी और सज्जनो हमारे यहाँ सास्त्रों में कहां गया है कि सजीवती गुणायस्य सजीवती गुणायस्य धर्मो यस्य जीवती यानि कि जिसके गुणधर्म जिसके कर्तव्य जीवित रहते हैं वो जीवित रहता है आज का ये कारकम इशी सात्वत भावना का प्रतीक है आज मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल का लोकारपन हुआ है तो एनिमल हस्पिटल का सलान्यास किया गया है इसके साथ साथ महिलाओं के लिए सेंटर फॉर एक्सलेंसीज का निर्मान कार्य भी आश्वे शुरू हुआ है इससे गुजरात के ग्रामीनों, गरीबों, आदिवासियों विशेश रुप से दक्षी गुजरात के साथियों को हमारी माताओं बहनों को बहुत लाब होगा इन आधुनिक सुविधाओं के लिए मैं राकेश जी को इस पूरे मिशन को आपके सभी भक्तजनों को, सेवावरतियों को जितना धन्यवाद करूतना कम है, जितना अभिनंदन करूतना कम है अना आजे जारी मारी सामे धरम पूर्माव विशाण जन सागर देखातो होए मने मनमा हतों कहाजे मने राकेश जीन गणाम दिवातों सामड़वा मल से पड़ एमने बहु टूकवा पतावी दिदू अन्ने एमने रंचुरदास मोदी जीने याद करया उँआक्षेत्र था जे खुब परिश्यत रहो जो वर्षो पहला तमारा बदानी बच्चे रहो क्या रेक धरमपूर्द तो क्या रेक सिदूमबर आप साउनी बच्चे रहतो होतो अन्ने आज आटलो मोटू विकास नू फलक जो अन्ने त्याना लोकों आटलोई वदो अन्ने मने आनन्दे वातनों उठाय के छेक मुंबई थी लोको अहीं आवीने सेवामा जोडाता होई छे गुजरातना खुणे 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 थी लोको आवीने जोडाता होई छे विदेशों मां थी आविने जोडाता होई छे। एटे स्रिमद राजचंद्र जी एक मुक्ष सेवक नी जेम जे समाज भक्तिना बीज बावयाता ये आजे केवा वटबुक्ष बनी रहाँ छे। ये आपने अनुभविश किये छे। साथियों, स्रिमद राजचंद्र मिशन से मेरा पुराना नाता रहा है। मैंने आपके समाज कारियों को इतनी नदिकी से देखा है कि जब ये नाम सुनता हूँ तो मन आप सभी के प्रती सम्मान से भर जाता है। आज जब देश आज़ाजी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है, अम्रित महोसों मना रहा है, तो हमें इसी कर्तवे भाव की सबसे ज़्यादा जरुरत है। इस पवित्र भूमी में, इस महान भूमी में, इस पुन्य भूमी में, हमें जितना मिला है, उसका एक आउश भी, हम समाज को वापस लाटाने का प्रयास करते हैं, तो समाज में और तेजी से बड़लाव आता है। मुझे हमेशा बहुत खुशी होती है, कि पुझ गुरुदेव के नेत्रुत में, शिमद राज चंद्र मिशन, गुजरात में, ग्रामीन आरोके के शेत्र में, प्रसंशनिय कार कर रहा है। गरीब की सेवा की ये प्रतिबद्दता, इस नए अस्पताल से और मजबुत होगी। ये अस्पताल और रिसर्च सेंटर, ग्रामीन खेत्र में आदूज सुविधाय देने जा रहा है। उत्तम इलाज को सभी के लिए सुलब कर रहा है। ये आजहादी के अमरित काल में स्वस्त भारत के लिए देश के वीजन को ताकत देने वाला है। ये आरोग्य के खेत्र में सबका प्रयास की भावना को ससक्त करने वाला है। साथियों, आजहादी के अमरित महोस्व में देश अपने उन संतानों को याद कर रहा है। जिनोंने भारत को गुलामी से बहार निकालने के लिए प्रयास किये। सिमत राजचदर जी ऐसे ही एक संत पुरूस, ग्याता पुरूस, एक दिर्गत रष्टा महाव संत से जिनका एक विराज योगदान इस देश के इतिहास में है। ये दुरुभागी रहा है कि भारत के ज्ञान को भारत की असली ताकत से देश और दुनिया को परीच कराने वाले ओजस्वी नेत्रुत्व को हमने बहुती जल्द खो दिया। खुद पापू पुज महात्मा गांदी ने कहा था कि हमें शायद कई जन्म लेने पड़ेंगे लेकिन सीमत के लिए एक ही जन्म काफी है। आप कलपना कीजिए महात्मा गांदी के विचारों को जिनों ने प्रभावित किया। जिन महात्मा गांदी को आज हम दुनिया में पत्प्रदर्शक रुप में देखते हैं। जिन महात्मा गांदी के विचारों के प्रकाश में एक दुनिया एक नए जीवन को तलासी रहती है। वही पुझ बापू अपनी आध्यात्मिक चेतना के लिए सीमत राज चंद्रजी से प्रेणा पाते थे। मैं समझता हूँ कि राकेश जी का देश बहुत रूणी हैं जीनों ने सीमत राज चंद्रजी के ज्यान प्रभा को जारी रखा। अने आजे आ होस्पटल बनावी ने अटला पवित्र काम मां राकेश जीनी द्रश्टी पन छे, पुर्शात पन छे, अने यमनू जीवन पन छे। अन्छता हैं आखाय प्रकल्प ने हमने रंचोजास मोधी ने एक आधर्निया सेवा भाव तरीके अर्पित करियों ये राकेश जीनी मोटाईश है। समाज के गरीब, बंचीत और आधिवासियों के लिए इस प्रकार अपना जीवन समर्पित कर देने वाले ऐशे व्यक्तित्व देश की चेतना को जागृत किये हुए हैं। साथियों, ये जो नया सेंटर और एक्सलेंस फर विमन बन रहा है, ये आधिवासि बेहनों बेटियों के कौशल को निखारने, उनके जीवन को अधिक समृत्य बनाने के तरफ एक और बड़ा कदम है। सिमद राज चंद्र जीतों, शिक्षा और कौशल से बेटियों के ससक्ति करण के बहुत आगरई से, उन्होंने बहुत कम आयू में ही महिला ससक्ति करण पर गंबीरता से अपनी बाते रखी। अपनी एक कविता में वो लिखते हैं कुधारे करलो बव। हुमलो हिम्मत धरी वधारे वधारे जोड दर्शाम्यू खरे सुधारानी सामे जेने कमर्सी चे हसी नित्य नित्य कुसम्मजे लाववा ध्याने धरे तेने काडवाने तमे नार किलवनी आपों कुछालो नठारा काड़ो बीजाजे बहु नड़े इसका भाव ये कि बेटियों को पढ़ाना जरूरी है कि समाज में सुधार तेजी से हो सके समाज में आई वराईयों को हम और तेजी से दूर कर सके उन्होंने महिलाओं को आजहादी के आंदोलन में हिस्सा नेने के लिए भी बहुत प्रोद्शाइद किया इसका परिणाम हम गांदी जी के सत्यागरों में भी इस पस्ट रुप से देख सकते हैं यहां महिलाओं के एक बहुत बड़ी भागिदारी होती थी देश की नारी शक्ति को आजहदी के अमरित कान में राष्ट्र शक्ति के रुप में सामने लाना हम सभी का दाईत्व है केंदर सरकार आज बहनों बेटियों के सामने आने वाली हर उस अर्चन को दूर करने में जुटी है जो उसे आगे बढ़ने से रोकती है इन प्रयासों में जब समाज जुडता है तब आप जैसे सेवा कर्मी जुडते हैं तब तेजी से बडलाव आता ही है और यही बडलाव आज देश अनुफव कर रहा है साथियों आज भारत स्वास्थ की जिस नीती पर चल रहा है उसमें हमारे आसपास के हर जीव के आरोध्य की चिन्ता है भारत मनुष्य मात्र की रक्षा करने वाले टीकों के साथ ही पशुओं के लिए भी राष्ट्र व्यापी टीका करन अभियान चला रहा है देश में गाय भैस सहीत तमाम पशुओं को फूट एंड माउट डिसीज में बचाव के करीब बारा करो टीके लगाए जा चुके हैं इस में से लगभग नब्बे लाग टीके गुजरात में ही लगाए गए हैं इलाज की आधुनिक सुविधाओं के साथ साथ बिमारियों से बचाव भी उतना ही आवशक है मुझे खुशी है कि इन प्रयासों को स्रिमद राज चंद्र मिशन भी ससक्त कर रहा है साथियों अध्यात्म और सामाजिक दाईत्व दोनों कैसे एक दूसरे के पूरक है स्रिमद राज चंद्र जी का जीवन इसका प्रमाण रहा है उन्होंने अध्यात्म और समाज सेवा की भावना को एकिकृत किया मजबूत किया इसलिए उनका प्रभाव आध्यात्मिक और सामाजिक हर रिलिहाद से गहरा था उनके ये प्रयास आज के दौर में और अधिक प्रासंगिक है आज 21 सदी में नई पीड़ी हमारी युवा पीड़ी उजवल भविश्य का एक सामर्थ देती है इसी पीड़ी के सामने अनेक नए आउसर भी है अनेक चुनोतिया भी है और अनेक नए दाइत्व भै है इस युवा पीड़ी में भावतिक बल इनोवेशन की इच्छा शक्ति भरपूर है इसी पीड़ी को आप जैसे संगठनों का हारदर्शन उन्हें कर्तव्य परतपर तेजी से चलने में सहायता करेगा मुझे पूरा विश्वास है कि राष्ट्र जिन्तन और सेवा भाव के इस अभ्यान को सिमद राज्चंद्र मिशन ऐसे ही सम्रद्ध करता रहेगा अने तमारा बदानी वच्चे आयोची त्यारे बे बाद जरूर करीश एक आपने त्यां कोरोना माटे प्रिकोशन डोजनों अतारे भ्यान चाली देऊशे जेमने बे रसी मुकावी छे एमना माटे तीजी रसी पंचोतेर वर्स आजादीना छे निमिते पंचोतर दिवस मफतमा बद्धेज करवानू अभ्यान चाली रहुशे अहीं बेठेला आप सव बडिलोंने मित्रोंने सात्योंने मारा आदिवासी भाईयों बेनोंने मारी विननती छे कि आपे जो प्रिकोशन डोज न लिदो होए तो वेलासर आपने लई लेए सरकार आ तीजो डोज पाण मफतमा अपनुव भ्यान पंचोतर दिवस माटे शणू कर जूशे एनो आपने जरूर लाब लईये औने आ कामने आपने आगल भधारिये आपना सरी ने पंचाचविये परिवारना सात्यों ने पंचाचविये औने गाम मोणला विस्तार ने पंचाचविये आजे रूबरू मा मने धरंपूर आपमानों अवसर मले हो तो मने विशेस आनन थात कारके धरंपूर्ण आलेक परिवारों साथे मारों बहु निकट नातो रहोशे, परन्तु उस समय अभावे उँँ आवी नती शक्यों, वीडियो कांफरंस ते आवी ने तमारी साथे बात कर रहोशु, उँ राकेश जीनों पन खुब आभारी शु कि एमने वीडियो कांफरं जोवानों, आपना सेवाकारियों ने जोवानों, बहु वर्षव पहला हावे तो बच्चे गणो सनोब विलम गवशे, समय अभावे उचे, फरियावी त्यारे जरूर मलिश, और आप सव ना उत्तम स्वास्त माटे कामना करू छुँ, और आपे जे सेंटर फोर एक्सलेंस बनाया छे, एनि सुवास, दिवस राद भत्ती जाए, देश अने दुनिया ना खुने-खुने पहुंत्ती जाए, एज मारी खुब-खुब शुब कामनाओ, खुब-खुब धन्यवाद.